हेलो फ्रेंज वेलकम तो मैं चैनल सिलिकॉन एज मैं नाम सुक्विंदर है तो आज अगेन मैं लेके आ गया हूँ एक बजट लैप्टॉप का रिव्यू आपके सामने और जिनको एक पर्फॉर्मेंस वो लैप्टॉप चाहिए और गेमिंग भी नहीं चाहिए यह उनके मैं आपको दिखा दूँगा जल्दी से मैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेकिए मैं स्क्राइब लाते रहता हूँ तो देखिए यह जो लैप्टॉप है यह फुली प्लास्टिक बिल्ड है आपको कहीं मेटल बगर यूज नहीं किया है माईने इस पर आपको इसकी बेस प्ल बूत है और अगर यह जो कलर है ग्रे कलर में आता है आपको डिस्प्ली के अगर बात करते हैं इस तरह से दिखता है यह फुली जरी आपको रेडमी की ब्रैंडिंग मिलती है तो डिजाइन को लेगे मुझे कुछ खास कंपलेंस नहीं है क्योंकि जिनको शिंपल Laptop उनके लिए अच्छा laptop है design simple सा दिया है नो ने weight भी कुछ खास नहीं है 1.8 kg लाइट वेट है उस हिजाब से भी तो अगर आपको portable laptop चाहिए तो कोई दिक्कत नहीं आएगा रामसे से लिए का move कर सकते हो इतर उदर बात करें पोर्ट की तो right side आपको मिलता है जो कि इसको lock करने काम आता है आपको एक LAN पोर्ड मिलता है अच्छी बात इनों लाइन पोर्ड दिया है यहां पर यह गिगाबिट पोर्ड है रियल्टे का चिप मिलता है यहां पर इस पर USB 2.0 का पोर्ड मिलता है टाइप अब यह चीज है कि नोंने 2.0 दिया यह मुझे अच इसके लावर राइट सेट कुछ नहीं है लेफ सेट अगर आते हैं यहां पर मिलता है कि इसके 65 वाट की चार्ज को सपोर्ट करता है यहां पर एक LED इंडिकर्टर मिलता है जो इसके चार्जिंग लगाओ गे तो यह लाइट ब्लो करेगी फिर आपको यहां पर एक USB 3.2 जने पर एक USB 3.2 जनेशन आपको मिलता है तो पोर्ट में अच्छा है लैंपोर्ट भी दे दिया है तो यहां कोई कंप्लेंस नहीं है तो यहां आता है Intel के i5 11th generation processor के साथ अब अब कोई ध्यान रखनी है कि इस पर प्रोसेसर जो है तो 11th generation का बट जो H series वाला processor होता है वो लगा हुआ है high performance series वाला जो प्रोसेसर का model है वो है 11300H तो आप समझ सकतो यह जो processor है यह basically gaming laptop में आता है जो उन्होंने इस पर दिया है तो यह जो प्रोसेसर है यह आता है चार कोर्स के साथ क्वाड कोर प्रोसेसर है यह और यह hyper threading भी support करता है मिन्स आपको total out threats मिल जाती है बेस फ्रिक्वेंसिस की 3.1 giga's होती है और यह boost में 4.4 giga's तक चल जाता है rated TDP जो इसकी है 35 watts की और मैंने दिखाए कि यह कुछ time के लिए 35 watts तक जाता है उसके बाद यह down होके 20 watts के आसपस consume करता है प्रोसेसर वाइस तो कोई complaints नहीं है आगे बढ़ते कर बात करते हैं memory की तो यह आ जाता है MI ने RGB की memory दी है उन्होंने dual channel नहीं दी है यह single channel mode पे चल रहा है यह मुझे drawback लगा क्यूंकि जो companies onboard RAM देती है वो basically dual channel mode पे configure करके देती हैं तो इसका थोड़ा बहुत आपको नुकसान performance में देखने मिलेगा इसके बात कर लेते हैं हम लोग graphics की तो यह आता है सब्सक्राइब करते हैं इस पर अगर अगर अपग्रेड करना चाहते हो स्टोरेज को तो नहीं मिलता है बट आप इसी के SSD को रिमूफ करके उसकी जगा में एक high capacity SSD लगा सकते हैं फिर आजाते हैं बात करते हैं touchpad की इसके touchpad आप देखोगे तो बहुत अच्छा है बड़ा touchpad है dedicated left and right clicks भी मिलती है और यह windows का precision drivers का भी support देता है मिलता है यह पर touchpad is okay कोई अब मैं आपसे इसके camera से ही बात कर रहो मेरी वीडियो कैसी हरी आप देखो मेरी sound कैसी हरी आप देखो आपको आइडिया रहोगा से camera कैसा को सन्मियार होगा इसका performance कैसा है तो camera ठीक है मैं तो भी studio लाइड पर आपको सन्मियार होगा यह तर से camera test चलिया के बढ़ते हैं बात करते हैं अगर speakers की आपको इस पे दो speakers मिलते हैं left and right stereo speakers और यह दो आज के speakers है sound काफी loud है इसकी अम इस normal budget laptop से तो अच्छी sound है इसकी और DTS processing भी support करता है जिससे आप तोड़ी और बुष्ट तोगेरा कर सकते हो speakers कैसे हैं बात कर लेते हैं अगें सबसे important department जो डिस्प्ले होता है तो दीकि इस पर पंद्राइपट शेंज का screen मिलता है जो कि full HD screen है but again जैसे मैं हमेशा बोलता हूं screen की technology भी माइने रखती है सब कुछ अच्छा था laptop का screen कहीं ने अच्छी नहीं दी है इस पर TN पैनल है अब TN पैनल का नुकसान आपको जैसे मैं हमेशा बताता हूं viewing एंगल सोड़ी खराब होते हैं मैं जगर सामदे से यूज करोगे कोई issues से मिलेंगी चल जाएगा maximum brightness की काफी अच्छे स्क्रीन की 250 चल जाती है brightness की काफी ब्राइट दिखती है बस अगर यह बात करते हैं बैटरी डिपार्डमेंट की तो यह laptop को पता है बनते हैं तो बैटरी अच्छा होना बहुत ज़रूरी है 46Wh की बैटरी दी है इन्होंने और यह बैटर मैं देखा है कि बहुत अच्छा पर्फॉर्म करती है मैंने इस पर वीडियो प्लिबैक किया फूल एच्टी और यह यूटूप से मैंने डाइक फ्रिम किया था तो मैं देखा कि आराउं 8-9 घंटे का backup दे रहा था जो कि बहुत अच्छी बात है तो मिनीमम 10-11 चार्जिंग भी जल्दी हो जाती है एक से देड़ घंटे में फूल चार्ज हो जाता है लाफटाप और यह आता है 65 वाट के चार्जर के साथ जो इसे जल्दी से चार्ज कर देता है बात कर लेते हैं वाइरलेस की तो यह आता है इंटल के 9560 डूल बैंड वाइफाई के 10693 पॉइंट अब देख रहांगे स्कूर कितना अच्छा है बहुत बढ़िया स्कोर है 2D स्कोर मिलता है 210 प्वाइंस अब मेमरी स्कोर मिलता है 2325 पाइंस तो अब देख रहे होंगे जो स्कोर है यह कहीं ना कहीं कि यह सिंगल चैनल पर चल रहा है तो आपको जीप्यू तो अगर दूवल चैनल होता तो यहां भी इसको बूस्ट मिलता है काफी अच्छा हो जाता बच तिल ऐसे भी इसका परफॉर्मेंस काफी अच्छा है यहां कोई कंप्लेंस नहीं है प्रोसेसर बहुत अच्छा है इसका बात कर लिए थरमल की आप बोलोगी कि हाँ इस पर गेमिंग अला प्रोसेसर लगा हुआ है तो यह हीट भी होता होगा तो थरमल अच्छा होना जरूरी है बट यह उतना हीट नहीं होता है उसका रिज़न य अगर बात करते है बहुत सर्फ इवेंट्स मिलते हैं बहुत बढ़एं काम किये वेंश की सबसे और बड़े बड़ेवेंश नहीं काम आएगा और एक्साच्छ की बात करते हैं तो वही डिस्प्लेइश के बीच में यहां पर एक्साउस दिया रहता है जो कि होट एर को बह इसका performance बहुत अच्छा हो दिस्प्ले में आप काम चला सकते हो तो यह laptop बहुत अच्छा है विदा इन इश्यू की performance बहुत अच्छा है इसका बैटर बैटर भी बहुत अच्छा है तो इस इस आप से यह recommended laptop है बट अगर आप स्क्रीन देखते हो तब आपको मैं बोलूगा IPS स्क्रीन वान लैटर देख लो जादा बेटर रहेगा ऐसे यह अच्छा है अब आप सब ले सकते हो यह ता मेरे रिव्यूज रेडमी बुक 15 प्रो का आपको आईडिया आगे लैटर कैसा है अगर आपको मेरे विडियो पूस आपको